नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित digital shiksha पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। अपनी शुरुआत करते हैं करंट अफेयर के डेली सेशन की। चलिए, सबसे पहले आपसे कहा गया है कि बताइए भैया कि विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है। तो आप बताएँगे कि जो विश्व होम्योपैथी दिवस है वो 10 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो 10 अप्रैल को मनाया जाता है। याद रखिएगा कि विश्व होम्योपैथी दिवस 10 अप्रैल को मनाया जाता है। याद रखिएगा, बेहद ही महत्वपूर्ण सेशन है ये। इस सेशन को पूरा लीजिएगा। यदि सेशन पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। जी आइए नंबर दो पे आपसे क्या कहा गया है। दूसरे नंबर पे कहा गया है कि भैया बताइए कि विश्व होम्योपैथी दिवस जो 10 अप्रैल को मनाया गया है उसकी थीम क्या है। देखिएगा, आपसे दिवस भी पूछे जाते हैं और उनकी थीम भी पूछी जाती है। ये निश्चित नहीं होता कि आपसे कौन सा पूछा जाएगा। जो महत्वपूर्ण है हमने वो लिए हैं और पिछली क्लासों में भी हम दिवस को करवा चुके हैं। तो इसमें पूछा गया कि भैया बताइए कि विश्व होम्योपैथी दिवस 2023 की थीम क्या है। आप बताएँगे कि one health one family theme है। और विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया कब जाता है? आप बताएँगे भैया कि 10 अप्रैल को मनाया जाता है। और इसकी थीम क्या है? कहेंगे वन हेल्थ वन फैमिली इसकी थीम है। ठीक है, आइए नंबर तीन पे देखते हैं, बेहद ही महत्वपूर्ण। बताइए अडानी, अदानी नहीं है ये अडानी है, याद रखिए ये अडानी है। अडानी पावर लिमिटेड ने किस देश में बिजली सप्लाई शुरू की है? आप बताएँगे भैया कि जो अडानी पावर लिमिटेड है, अडानी पावर लिमिटेड ने बांग्लादेश में, कहाँ पे? तो बांग्लादेश में बिजली की सप्लाई शुरू की है। याद रखिएगा, क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए किस देश में, आप बताएँगे भैया कि बांग्लादेश में। कौन सा देश है? तो बांग्लादेश में अडानी पावर लिमिटेड ने बिजली की सप्लाई शुरू की है। ठीक है, देखिएगा बेहद ही महत्वपूर्ण है, वन लाइनर सेशन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए आप खुद एक बार पूरी क्लास को देखिए, आपको खुद पता चल जाएगा कि कितने महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और आपकी जो आगामी परीक्षाएँ हैं उन्हीं को ध्यान में रखते हुए हमने यह प्रश्न तैयार किए हैं। देखिए नंबर चार पे क्या कहा गया है कि किस अंतरिक्ष एजेंसी ने वायु प्रदूषण निगरानी यंत्र, कौन सा यंत्र, टेम्पो, टेम्पो लॉन्च किया है। तो आप बताएँगे भैया कि नासा, नासा और स्पेस एक्स ने टेम्पो लॉन्च किया है। अब ये टेम्पो क्या करता है कि बताइए, वायु प्रदूषण होता है ना, उस जगह की निगरानी करता है। वायु प्रदूषण यंत्र है, निगरानी यंत्र है, यंत्र का नाम क्या है आप बताएँगे, टेम्पो है। इसे लॉन्च किसने किया है? तो नासा और स्पेस एक्स ने। एक क्वेश्चन आपसे यहाँ से उठता है, बताइए कि स्पेस एक्स किसकी कंपनी है। बहुत ही चर्चित व्यक्ति हैं वो, स्पेस एक्स किसकी कंपनी, कमेंट करके अवश्य बताइएगा। ठीक है, आइए नंबर चार के ऊपर चलते हैं। नंबर चार में कि किस हाई कोर्ट के प्लेटिनम जयंती समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शामिल हुई हैं? आप बताइएगा भैया कि वह गुवाहाटी हाई कोर्ट है। गुवाहाटी हाई कोर्ट, आप बताइए जो गुवाहाटी हाई कोर्ट है यह किस राज्य का हाई कोर्ट है? गुवाहाटी जो हाई कोर्ट है किस राज्य का हाई कोर्ट है? क्वेश्चन बेहद ही महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन आपसे कहीं ना कहीं आपको छपा हुआ जरूर मिलेगा।
कि जो प्लेटिनम जयंती समारोह है हाई कोर्ट की, हाई कोर्ट के प्लेटिनम जयंती समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शामिल हुई किस राज्य के हाई कोर्ट के में? आप बताएँगे भैया गुवाहाटी हाई कोर्ट में। और गुवाहाटी हाई कोर्ट किस राज्य का हाई कोर्ट है, कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। आइए नंबर छः के ऊपर चर्चा करते हैं कि भारत रत्न, भारत रत्न पंडित रविशंकर की 103वीं जयंती कब मनाई गई? आप कहेंगे भैया कि 10 अप्रैल को मनाई गई। तो भारत रत्न पंडित रविशंकर, कौन से? पंडित रविशंकर की 103वीं जयंती। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि अभी हाल ही में पंडित रविशंकर की कौन सी जयंती मनाई गई, आप बताएँगे 103वीं जयंती। और क्वेश्चन ये पूछा जाए कब मनाई गई, आप बताएँगे भैया कि 10 अप्रैल को मनाई गई। तो पंड यानी कि इससे ये भी पता चलता है कि पंडित रविशंकर जी को भारत रत्न भी प्राप्त है। तो भारत रत्न पंडित रविशंकर की 103वीं जयंती 10 अप्रैल को मनाई गई है। याद रखिएगा 10 अप्रैल को मनाई गई है, ठीक है। देखिएगा नंबर सात, अश्विनी वैष्णव ने किस राज्य में go green go organic cover programme launch किया है? तो गो ग्रीन ग्रो जो है आपका ऑर्गेनिक कवर प्रोग्राम, उसका किस राज्य से संबंध है? तो आप बताएँगे सिक्किम से। क्वेश्चन देखिए यहाँ से कितने बनते हैं, याद रखिएगा कि अश्विनी वैष्णव ने go green go organic cover programme launch किया, आप बताएँगे सिक्किम में किया। एक क्वेश्चन यही है। अब यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाए कि गो ग्रीन ग्रो ऑर्गेनिक किसने लॉन्च किया, आप बताएँगे भैया अश्विनी वैष्णव ने किया है। क्वेश्चन एक और ऐसे बन सकता है, अश्विनी वैष्णव ने सिक्किम में हाल ही में कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया, आप बताएँगे go green go organic programme launch किया है। क्वेश्चन इस तरीके से भी आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए क्वेश्चन का पोस्टमार्टम जरूर करिएगा, हर तरीके से याद रखिएगा, बेहद ही महत्वपूर्ण है। प्रोग्राम से क्वेश्चन जरूर आएगा और क्वेश्चन आता है तो ये लगता है कि कहाँ से आया है क्वेश्चन। क्वेश्चन बिल्कुल सामने से हाईलाइटेड मुद्दे पूछे जाते हैं आपसे कि गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक, यह महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि ये ऑर्गेनिक क्षेत्र से संबंधित है, इसलिए याद रखिएगा अश्विनी वैष्णव ने कहा सिक्किम में लॉन्च किया है, ठीक है। आइए नंबर आठ के ऊपर हम चर्चा करते हैं कि नंबर आठ क्या पूछा गया है। नंबर आठ में कि किसने महिलाओं और बुजुर्गों की सुरक्षा के लिए भरोसा मोबाइल ऐप लॉन्च किया? तो आप बताएँगे भैया कि भैया कि हमारी राष्ट्रपति जी द्रौपदी मुर्मू जी ने लॉन्च किया है। तो द्रौपदी मुर्मू जी ने भरोसा मोबाइल ऐप है वो लॉन्च किया है। अब ये भरोसा का संबंध किससे है? आप बताएँगे महिलाओं और बुजुर्गों की सुरक्षा से है। तो भरोसा जो ऐप है जो कि महिलाओं और बुजुर्गों की सुरक्षा से संबंधित है, द्रौपदी मुर्मू जी ने इसको लॉन्च किया है, ठीक है। आशा करते हैं आपको क्लास बहुत ही पसंद आ रही होगी। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, ठीक है। और आगे की क्लासें आती रहेंगी आपकी, बहुत ही जल्द आपकी अन्य विषय की सब्जेक्ट की भी क्लासें चालू करी जाएंगी। और आपके नौ नंबर पे कहा गया है कि किस स्पेस एक्स एजेंसी ने बृहस्पति ग्रह के उपग्रह का पता लगाने के लिए जो इस मिशन लॉन्च किया है, तो ई एस ए, ये आपसे इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, याद रखिएगा, ये, ये आपसे नहीं पूछा जाएगा, इसलिए इसको हटाते हैं।
देखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे कह पूछा जा सकता है अगर आप किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि ये भारत से संबंधित है और हाल ही के दिनों में जो आईपीएल चल रहा है उससे संबंधित है कि आईपीएल के विकेट, आईपीएल में विकेट लेने वाले के नहीं है, यहाँ पे मैं है, ठीक है। आईपीएल में विकेट लेने वाले सबसे उम्रदराज गेंदबाज कौन बने? आप बताएँगे अमित मिश्रा हैं। सबसे उम्रदराज गेंदबाज है अमित मिश्रा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे उम्रदराज बॉलर जो आईपीएल में अभी हाल ही में विकेट लिए हैं उन्होंने, वो किस फ्रेंचाइज से खेलते हैं, तो आप बताएँगे भैया कि लखनऊ सुपर जायंट से खेलते हैं। किससे? तो लखनऊ सुपर जायंट से अमित मिश्रा है, जो लेग स्पिनर हैं, उन्होंने आईपीएल में विकेट लेने वाले सबसे उम्रदराज गेंदबाज वो बन चुके हैं। ठीक है, याद रखिएगा। अब नंबर 11 आपसे क्या कहेगा, वेन फेरेज का निधन हुआ, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? वह ये क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा क्योंकि वह एक प्रसिद्ध वकील थे। क्वेश्चन अगर निधन से पूछे जाते हैं, लेकिन आपसे वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो आपके भारत से संबंधित होते हैं, भारत से संबंधित होते हैं। कोई कलाकार की मृत्यु हो गई, कोई साहित्यकार की मृत्यु हो गई, कोई फिल्म डायरेक्टर या राजनेता की मृत्यु होगी, बहुत ही चर्चित जो सामाजिक मुद्दों पे काम करते हैं उनसे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, इसलिए इस क्वेश्चन को हम हटाते हैं, स्किप करते हैं। आइए नंबर 12 के ऊपर चर्चा करते हैं। देखिए, जलवाला वैद्य का निधन हुआ, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? तो आप बताएँगे एक्ट्रेस थे। ठीक है, इसके ये भी बेफालतू का क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं तो इनको इग्नोर करिएगा। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि ये आपके भारत के बिहार राज्य से संबंधित है। आप क्वेश्चन आपसे कहीं ना कहीं बिहार, अगर आप बिहार के हैं तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस राज्य की पूर्व मंत्री गायत्री देवी का निधन हुआ, तो गायत्री देवी का जो संबंध है वो बिहार से है। याद रखिएगा कि गायत्री देवी का संबंध किस राज्य से है, आप बताएँगे गायत्री देवी का संबंध बिहार राज्य से है, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया। अब याद रखिएगा गायत्री देवी बिहार की जो अंतिम बार मंत्री थी वो कौन से पद पर आसीन थी, किस विभाग की मंत्री थी वो, तो आप बताइएगा कमेंट करके। यानी कि गायत्री देवी जो बिहार की पूर्व मंत्री हैं उनका अभी हाल ही में निधन हो गया। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि यह भारत के बिहार राज्य से संबंधित है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 14 कि वर्ष 2023 में किस नाम से नया मेलवेयर वायरस देखा गया है। देखिए मेलवेयर, ये वायरस बहुत ही चर्चित है। वायरस आपसे अगर का आईसीटी पढ़ते हैं तो उसमें कंप्यूटर जब आप पढ़ते हैं तो उसमें एक वायरस का टॉपिक आता है, एक एंटीवायरस का टॉपिक आता है। उन्हीं में आपने पढ़ा होगा कि मेलवेयर वायरस जो अभी हाल ही में 2023 में एक और रूप में देखा गया है, इसका नाम है क्या रखा गया, रैकून स्टीलर। याद रखिएगा इसका जो मेलवेयर है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हाल ही में जो मेलवेयर का वायरस का जो रूप देखा गया वो कौन सा है, उसका नाम क्या है, आप बताएँगे रैकून स्टीलर। ये आईसीटी में महत्वपूर्ण है और आजकल आप जान ही रहे हैं कि आईसीटी यानी कि कंप्यूटर आपसे एसएससी सीजीएल में भी पूछा जा रहा है, आप हर जगह आपसे पूछा जा रहा है, आप किसी भी विभाग की परीक्षा दीजिए, ज़्यादातर आपसे आईसीटी से एक ना एक क्वेश्चन मिलेगा और ये बेहद ही महत्वपूर्ण है क्योंकि ये आपके करंट का मुद्दा है, करंट में देखा गया है। इसलिए रैकून स्टीलर याद रखिएगा, रैकून स्टीलर का संबंध किससे है? तो मेलवेयर वायरस से है। तो रैकून स्टीलर भी ये क्या है, आप बताएंगे एक वायरस है, ठीक है। आइए नंबर पंद्रह के ऊपर चल चलते हैं। देखिएगा, किस राज्य ने फूड कॉलवैन 2023 मंथन कार्यक्रम का आयोजन किया? आप बताएंगे तेलंगाना ने किया। क्या तेलंगाना ने फूड कॉन्क्लेव 2023 मंथन कार्यक्रम का आयोजन किया है? क्वेश्चन पूछा जाए, याद रखिए तेलंगाना है, कॉन्क्लेव तेलंगाना से संबंधित है। देखिए, किस देश ने Ukraine security assistant initiative programme launch किया? आप बताएंगे अमेरिका ने, क्योंकि रूस और अमेरिका के मत बनती नहीं है, इसलिए यूक्रेन का सपोर्ट कौन करेगा? अमेरिका करेगा। तो यूक्रेन में जो सिक्योरिटी असिस्टेंट इनिशिएटिव प्रोग्राम चलाया गया वो अमेरिका के द्वारा चलाया गया है, याद रखिएगा। ये आप गैस करिएगा, ये क्वेश्चन वैसे बहुत ही कम चांस है, बहुत ही कम चांस है ये क्वेश्चन आपको कहीं देखने को मिले, ठीक है। ये क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिल सकता है क्योंकि अपने आयुष मंत्रालय से संबंधित है। तो आयुष मंत्रालय ने कहा कि विश्व होम्योपैथी दिवस पर वैज्ञानिक सम्मेलन आयोजित किया गया, आप बताएंगे नई दिल्ली में। अब देखिए, अगर मैं आपसे कहूं होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है, हमने आपको बताया था आगे कि 10 अप्रैल को मनाया जाता है। अगर आपसे कहा जाए कि होम्योपैथी जो है उसकी थीम क्या है, तो वन हेल्थ वन फैमिली, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए इसका जो आयोजन किया गया है वहाँ कहाँ किया गया, आप बताएंगे नई दिल्ली में किया गया है। कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया है, ठीक है। आयुष और यह किस मंत्रालय के अंडर में आता है, तो आप बताएंगे भैया कि आयुष मंत्रालय के अंडर में आता है, ठीक है। आइए नंबर अठारह के ऊपर चर्चा करते हैं कि Draupadi Murmu Sukhoi fighter jet पर उड़ान भरने वाली कौन सी राष्ट्रपति बनी? आप बताएंगे भैया तीसरी राष्ट्रपति बनी है, ठीक है। तो द्रौपदी मुर्मू ने अभी हाल ही में जो सुखोई फाइटर पर उड़ान भरी वो कौन से क्रम की राष्ट्रपति बनी है? आप बताएंगे तीसरी बनी है। इनसे पहले दो राष्ट्रपति और सुखोई पर उड़ान भर चुके हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो Draupadi Murmu Sukhoi fighter jet पर उड़ान भरने वाली कौन सी भारतीय राष्ट्रपति बनी? आप बताएंगे तीसरी भारतीय राष्ट्रपति बनी। कमेंट करके बताइएगा कि इनसे पहले कौन दो राष्ट्रपति उड़ान भर चुके हैं, बताइएगा जरूर। आपका भी सक्रिय रहना जरूरी है, तभी आप पर्याप्त मात्रा में ज्ञान प्राप्त करते हैं, तभी आप चीज़ों को सीख सकते हैं। इसलिए मैं आपको बार-बार कहता हूँ कमेंट करके जरूर बताइएगा। इससे होगा क्या कि आप सर्च करेंगे उस चीज़ को, सर्च करेंगे तो ये आज चीज़ें हैं आपको बहुत अच्छे से याद होंगी, ठीक है। आइए आगे की ओर चर्चा करते हैं। उन्नीस में किस मंत्रालय ने ऑनलाइन रियल मनी गेम्स पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो किस मंत्रालय ने? इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने लगा दिया है, याद रखिएगा। ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, जो महत्वपूर्ण होगा हम अलग से पहले ही बता देंगे, उसके ऊपर नहीं ज़्यादा ध्यान देंगे। देखिएगा ये क्वेश्चन है आपसे जरूर पूछा जाएगा कहीं ना कहीं कि फ्रांस में किस देश के साथ ऊर्जा, कृषि, सांस्कृतिक और विज्ञान के क्षेत्र में समझौता किया। आप चीन है इसका आंसर। लेकिन आप अगर क्वेश्चन आया आप क्या सोचेंगे, भारत होगा इसका आंसर। हमसे पूछा गया तो भारत होगा, लेकिन नहीं कि फ्रांस में किस देश के साथ ऊर्जा, कृषि, संस्कृति और विज्ञान के क्षेत्र में समझौता किया। आप बताएंगे भैया कि चीन, चीन के साथ, याद रखिएगा चीन के साथ समझौता किया गया है। तो इतने हमारे कितने आज की क्लास में 20 क्वेश्चन थे जो महत्वपूर्ण थे, हमने वो आपसे करवाए हैं। यदि आपको क्लास पसंद आई हो, क्लास समझ में आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपना फीडबैक अवश्य दें। और हर रोज चीज़ों को खुद से सीखने की कोशिश करिएगा, जो आपको काम दिया जाता है वो सर्च करिए और कमेंट जरूर करिए। इससे होगा क्या कि आप सक्रिय रहेंगे, सक्रिय रहकर ही ज्ञान को सीखा जाता है, याद रखिएगा, सक्रिय रहकर ही। और बहुत जल्द आपकी यूपी टेट, सी टेट की भी क्लासेस शुरू की जाएंगी, साइकोलॉजी की और मैथ की, हिंदी की आदि सभी प्रकार की क्लासें आपके शुरू की जाएंगी। इसलिए अपना ध्यान रखिएगा, अपने आसपास के वातावरण को बनाए रखिएगा, खुशहाल वातावरण में रहिएगा और नेगेटिव चीज़ों को अपने से दूर करिएगा, ठीक है। यदि आपको क्लास पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।